Goods and services tax network के CEO को service tax विभाग ने notice भेजा है। notice में बाईस फरवरी को GSTN के CEO को पेश होने के लिए कहा गया है। GSTN पर service tax नहीं चुकाने का आरोप है। GSTN को देश में जीएसटी नेटवर्क डेवलप करने के लिए सरकार ने करोड़ों रुपए का भुगतान दिया है, लेकिन इस रकम पर कंपनी ने service tax नहीं चुकाया। GSTN एक प्राइवेट कंपनी है, लेकिन इसके चौबीस दशमलव पांच परसेंट सरकार की हिस्सेदारी है, जबकि इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी L I C, I C I C I, H D F C और एन एस ई की है। दीपू मेरे साथ ज्यादा अपडेट के लिए यहां पर जुड़ गए हैं। दीपू, क्या कुछ और जानकारी आपके पास है?
देखिए, बहुत लंबे समय से GSTN जो कि एक जहां जीएसटी आने वाले जीएसटी का रिटर्न भरा जाना था, पेमेंट मोड तैयार करना था और नंदन नीलेकणी ने एक कंपनी बनाने का जो सुझाव दिया था तेरह मार्च दो हज़ार तेरह को ये स्टेब्लिश हुई थी GSTN. उसके बाद से बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट इसने दिए, बहुत सारे सर्विस प्रोवाइड किए गवर्नमेंट को और गवर्नमेंट ने उसके बदले में जो पैसा दिया उस पर service tax पे करना था इसे, लेकिन अभी तक इसने तमाम कॉरेस्पॉन्डेंस के बाद service tax department के साथ इसने टैक्स नहीं पिया पे किया। उसके बाद जाकर के फरवरी के फर्स्ट वीक के बाद जैसे ही खत्म हुआ ग्यारह तारीख को service tax department ने इसको एक सम्मन भेजा है इसके CEO प्रकाश कुमार को, क्योंकि आपने ये एलिगेशन लगाते हुए कि आपके जो रिकॉर्ड्स हैं उससे बताते हैं कि आपने बड़े पैमाने पर सर्विस रेंडर की है और इस बाबत आपको service tax देना है और इसके लिए आप बाईस फरवरी ग्यारह बजे तक आ, कब उनके ऑफिस में आप जाइए और नहीं जाने पर उनको कठोर दंड देने का एक लेटर भेजा है। लेटर जी मीडिया के पास है और ये बहुत ताज्जुब की बात है कि जिस जीएसटी है जिसमें कि गुड्स और service tax इंक्लूडेड होगा और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने वाली कंपनी ही service tax अवॉइड कर रही है और हालांकि उसका दलील अभी तक नहीं आया है कि वो ऐसा क्यों कर रही है, लेकिन जो लेटर जी मीडिया के पास है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि बहुत लंबे पत्राचार के बाद, यानी कि कॉरेस्पॉन्डेंट हुआ और बहुत सारे रिकॉर्ड खंगाले गए, उसके बाद service tax ने ये notice उसके CEO प्रकाश कुमार को भेजा है।
जी जी बहुत बहुत शुक्रिया दीपू राय इस तमाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए।